नमस्कार। आदर्श शिक्षण संस्थान द्वारा आयोजित ऑनलाइन शिक्षण में सभी भैया बहनों का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। आज हम कक्षा सप्तमी का पाठ दो, दादी माँ पढ़ेंगे, जिसके लेखक हैं शिव प्रसाद सिंह। इस पाठ का एक वीडियो हम पढ़ चुके हैं पहले वीडियो में। जितना पाठ हमने पहले पढ़ा है, उसके आगे का भाग अब हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। इससे पहले हमने देखा था कि लेखक थोड़ी थोड़ी सी बात पर चिंतित हो जाते हैं, परेशान होते हैं और उनके जो शुभचिंतक मित्र होते हैं वो उनका मजाक उड़ाते हैं। और लेखक की जो दादी माँ हैं, जब लेखक बीमार हो जाते हैं, क्वार के दिनों में जो जलाशय में जल भरा रहता है और उस जल में वो स्नान करते हैं तो दो दिन स्नान करने के बाद में तीसरे दिन उनको बुखार आ जाता है और किस तरह से दादी माँ उनकी देख रेख करती है, उसके बारे में हम आज पढ़ेंगे। दिन में मैं चादर लपेटे सोया था, दादी माँ आई, शायद नहा कर आई थी, उसी झाग वाले जल में। पतले दुबले स्नेह स्नेह शरीर पर सफ़ेद किनारीहीन धोती से, धोती सन से सफ़ेद बालों के सिरों पर सद्य टपके हुए जल की शीतलता आते ही उन्होंने सर पेट छुए। यहाँ पर लेखक बता रहे हैं कि मैं दिन में चादर लपेटे सोया हुआ था, दादी माँ आई और लेखक बता रहे कि शायद वो नहा कर आई थी, इसलिए उनके जो बाल थे उनसे पानी टपक रहा था और उसी झाग वाले जल से, यहाँ पर उसी झाग वाले जल से का मतलब है उस जलाशय के जल से दादी माँ ने स्नान किया था, जिसमें लेखक भी स्नान कर, लेखक ने भी दो दिन स्नान किया था और वो बीमार हो गए थे। सद्य का मतलब होता है अभी अभी जिन स्नान करके आई थी, जिसके कारण उनके बालों से पानी टपक रहा था। आते ही उन्होंने सर पेट छुए, आते ही उन दादी माँ ने लेखक के सिर को और पेट को छुआ। आंचल की गांठ खोल किसी अदृश्य शक्तिधारी के चबूतरे की मिट्टी मुंह में डाली, माथे पर लगाई। और लेखक की नानी ने दा, दादी माँ ने आंचल की यानी कि साड़ी के पल्लू की गांठ को खोला और उसमें वो अदृश्य का मतलब होता है जो दिखाई नहीं देता है और शक्तिधारी का मतलब होता है शक्ति को धारण करने वाला, यानी कि ईश्वर या कोई भगवान का चबूतरा था, वहाँ की वो भभूति लेकर आई और लेखक के माथे पर लगाई और मुंह में डाली। दिन रात चारपाई के पास बैठी रहती, कभी पंखा झलती, कभी जल जलते हुए हाथ पैर कपड़े से सहलाती, सर पर दालचीनी का लेप करती और बीसों बार छू छू कर ज्वर का अनुमान करती।
लेखक बता रहे हैं कि उनकी दादी माँ उनके पास में दिन रात चारपाई के पास उनके पास बैठी रहती थी और लेखक बुखार के कारण लेखक का शरीर बहुत ही गर्म रहता था। इसके कारण वो उनके पंखा, पंखे से उनकी हवा करती थी और कभी कभी उनके हाथ पैरों पर, उनके हाथ पैरों को गीला कपड़ा भिगो करके और उस कपड़े को नीचो करके और लेखक के हाथ पैरों के ऊपर लगाती थी, उनके हाथ पैरों को सहलाती थी और सिर के ऊपर दालचीनी का लेप करती और कई बार, बीसों बार का मतलब है कई बार छू छू करके, यानी स्पर्श करके उनके शरीर को देखती और ज्वर यानी बुखार का मालूम करती कि उनके, उसका लेखक का बुखार कम हुआ या नहीं। हांडी में पानी आया कि नहीं, उसे पीपल की छाल से छोका कि नहीं, खिचड़ी में मूंग की दाल एकदम मिल तो गई है, कोई बीमार के घर में सीधे बाहर से आकर तो नहीं चला गया, आदि लाखों प्रश्न पूछ पूछ कर घर वालों को परेशान कर देती। दादी माँ को गवई गांव की पचासों किस्म की दवाओं के नाम याद थे। गांव में कोई बीमार होता उसके पास पहुंचती और वहां भी वही काम, हाथ छूना, माथा छूना, पेट छूना, फिर भूत से लेकर मलेरिया, सरसाम, निमोनिया तक का अनुमान विश्वास के साथ सुनाती। लेखक बता रहे हैं कि दादी माँ हर तरह के प्रश्नों से घर वालों को भी परेशान करती थी। वो घर वाले इस चीज़ को पर, परेशान मानते थे, लेकिन लेखक के प्रति दादी माँ का यह सब प्रेम था। अब आगे वो बता रहे कि दादी माँ को गांव की पचासों किस्म की दवाओं के नाम याद थे। गांव में कोई बीमार हो जाता तो वहाँ दादी पहुँच जाती और वहाँ पर भी उनका वही काम था, वो हाथ छू करके और अनुमान के साथ उस बीमारी का वो पता बता देते थे कि इस व्यक्ति को कौन सी बीमारी है। माथा छू करके, पेट छू करके, भूत से लेकर के मलेरिया, सरसाम, निमोनिया आदि सब बीमारियों का दादी अनुमान के साथ पूरा पक्का विश्वास के साथ उस बीमारी का पता बता देती थी। महामारी और विसूचिका के दिनों में रोज़ सवेरे उठकर स्नान के बाद लवंग और गुड़ मिश्रित जलधार, गूगल और धूप, सफाई कोई उनसे सीख ले। दवा में देर होती, मिश्री या शहद खत्म हो जाता, चादर या गिलाफ नहीं बदले जाते तो वह जैसे पागल हो जाती। महामारी और विसूचिका का मतलब होता है जब जो संक्रामक बीमारियों के दिन होते हैं, उन दिनों में रोज़ सवेरे उठ करके स्नान करना और बाद में लौंग और गुड़ मिश्रित जलधार और गूगल और धूप आदि धूपबत्ती करना, घर में बिल्कुल एकदम साफ़ सफ़ाई रखना और अगर कोई बीमार व्यक्ति की दवा के अंदर देर हो जाती तो दादी उन पर बड़ी ही क्रोधित होती थी। और उन लोगों को जो भी मिश्रित घर में अगर मिश्री शहद ख़त्म हो जाता और बीमार व्यक्ति की चद्दर है और गिलाफ का मतलब होता है तकिए के कवर, अगर वो नहीं बदले जाते थे, टाइम पर, टाइम, समय के ऊपर, समय के साथ अगर वो नहीं बदले जाते थे तो दादी माँ उनके ऊपर बहुत बहुत ही क्रोधित होती थी। बुखार तो मुझे अब भी आता है, नौकर पानी दे जाता है। मेस महाराज अपने मन से पकाकर खिचड़ी या साबू साबू का मतलब साबू देने की खिचड़ी। डॉक्टर साहब आकर नाड़ी देख जाते हैं और कुनैन मिक्सचर की शीशी की तिताई के डर से बुखार भाग भी जाता है, पर न जाने क्यों ऐसे बुखार को बुलाने का जी नहीं होता। लेखक बता रहे हैं कि बुखार तो मुझे अब भी आता है, नौकर आता है, वो पानी रख के चला जाता है मेरे पीने के लिए, और मेस महाराज अर्थात रसोईया मुझे खाना बना करके जो भी खिचड़ी है, सादी खिचड़ी हो या साबूदाने की खिचड़ी हो, वो मुझे बना करके दे जाता है। डॉक्टर साहब आते हैं मेरी नाड़ी देख करके और कुनैन मिक्सचर की शीशी की दवाई जो मुझे खाने के लिए देते हैं तो उस दवाई की तिताई तिताई का मतलब होता है तीखापन, बहुत कड़वाहट होती है। कुन, कुनैन की जो दवाई होती है वो बहुत ही कड़वी होती है। तो क्या उस, वो जब शीशी देकर जाते हैं तो उसके डर से ही मेरा बुखार भाग जाता है। पर न जाने क्यों ऐसे बुखार को बुलाने का जी नहीं होता। लेखक बता रहे हैं कि पता नहीं क्यों ऐसे बुखार को बुलाने का मेरा जी भी नहीं होता, क्योंकि लेखक कुनैन जैसी तीखी और कड़वी दवाई को देकर लेखक का बुखार ऐसे ही भाग जाता। और बचपन में जब उनको बुखार आता था तो दादी माँ उनकी जैसी देख रेख करती थी, वैसी देख रेख अब नहीं होती है, क्योंकि अब लेखक की दादी माँ नहीं रही है। पहले बचपन में जब बुखार आता तो दादी माँ उनकी बड़ी सेवा सुरसा करती और खाने के लिए उन, उनको जो भी मन करता वो दादी माँ चीज़ उनको बना करके देती थी। चाहे लेखक को बुखार में वो भाए या ना, या ना भाए, लेकिन अगर उनका मन होता था तो दादी माँ लेखक के लिए वो चीज़ उनको बनाकर देती थी। और अब इन दवाइयों को देखकर ही लेखक कहते हैं कि मेरा बुखार भाग जाता है। इसके आगे का पाठ हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। धन्यवाद।